तो हाई गैस कैसे है आप सब मैं यूराज आप सभी का इस नए वीडियो के इंदर स्फवागत करता हूँ तो गैस यहाँ पर Redmi Note 7 Pro यूजर और Redmi Note 8 Pro यूजर के लिए एक बेड न्यूस निकल के सामने आ रही है कुछ दिनों पेले यहाँ पर एक मेसेज वाइरल हो रहा था कि Redmi Note 7 Pro और Redmi Note 8 Pro का जो बीटा टेस्टिंगे वो स्टार्ट हो चुका है और उस रोम को बीटा टेस्टर के द्वरा टेस्ट किया जा रहा है और जल्दी आपको ओ अपडेट मिलने वाला है तो यहाँ पर आज की दिन officially MIUI के जो admin से उन्होंने यहाँ पर एक मेसेज जारी किया है पोस्ट किया है यहाँ पर इन लोगों ने यह लिखा है कि यह पूरा जो न्यूस था वो फेक है तो मैं आपको यहाँ से पढ़ के सुना देता हूँ तो recently fake news is being spread about Redmi Note 7 and Redmi Note 8 Pro Am I UI 12 update for Indian ROM तो यहाँ पर इन लोगों ने यह लिखा है कि बाए Redmi Note 7 Pro और Redmi Note 8 Pro पर अभी तक इंडिया का MIUI 12 का ROM है अपडेट है उसके उपर इन लोगों ने टेस्टिंग स्टार्ट नहीं किया है तो यह जो पूरा news था वो गलत है fake news था और यहाँ पर साथ में इन लोगों ने यह भी mention किया है कि अभी तक global जो बीटारों में MIUI 12 का वो भी इन दोनों phone के लिए चारी नहीं किया गया है तो यह पूरा जो news था वो fake है यही कुछ information निकल के आ रही थी जैसे ही गैस मुझे इसके बारे में कोई भी नया जानकारी या फिर नया information मिल जाएगा तो मैं आपके साथ इसी channel के द्वरा उसको भी share कर दूँगा वैसे गैस यहाँ पर मैंने एक channel open किया है telegram पर MIUI 12 downloads अगर आप चाहे तो इसको follow कर सकते हैं यहाँ पर आपको MIUI 12 के बारे में हर जानकारी हर update और हर news यहाँ पर मिल जाएगी तो अगर आप चाहे तो इसको follow कर सकते हैं इसका link आपको description में मिल जाएगा तो आपको यह video पसंद आया होगा यह information अच्छा लगा होगा अगर आपको video अच्छा लगा है मेरा काम अच्छा लगा है तो वीडियो को कर दीजे like अगर आपके कोई भी comment वगरा है सवाल वगरा है तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं तो बस आज का video यहीं तक था मिल दे ह एपने वीडियो में